नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. Tejashwi Yadav Bihar के उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री का शपथ लेते ही जिस तरीके से वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, nitish kumar शायद उनके खिलाफ एक्शन ले लें, ऐसा भी हो सकता है। हालांकि ये कोई खबरें जो है फिलहाल आधिकारिक रूप से नहीं है, लेकिन शपथ लेने के बाद दो तीन काम उन्होंने किया है जिससे मुझे लग रहा है शायद ऐसा कि बिहार के राजनीति में कब क्या हो जाएगा कोई नहीं जाना। आज जिस तरीके के बीजेपी के मंत्री भी कह रहे हैं, दरअसल बीजेपी के नेता सब ये कह रहे हैं, माफ़ कीजिए मंत्री नहीं, क्योंकि मंत्री तो अब हट गए क्योंकि एनडीए अलग हो गई। मंत्री ये कह रहे हैं कि ज़्यादा दिन सरकार नहीं चलेगी, ना तो nitish kumar और tejashwi yadav की। tejashwi yadav अचानक से शपथ लेने के बाद दिल्ली आ गए अपने पिता से मुलाकात करने के लिए, उसके बाद सोनिया गांधी से मुलाकात की, उसके बाद उन्होंने बयान दिया, उन्होंने कहा कि महागठबंधन की सरकार मजबूती से चलेगी और 10 लाख रोजगार का जो वादा था वो भी कह रहे हैं पूरा करेंगे। लेकिन जिस तरीके से अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार भी नहीं हुआ है, कांग्रेस अलग दाव खेल रही है, हम पार्टी अलग, मांझी की पार्टी अलग दाव खेल रही है, मुझे मंत्रिमंडल में इतनी जगह चाहिए, तो यहाँ इसकी लड़ाई है। तो किसको मंत्री पद पे बैठाया जाएगा, किसे हटाया जाएगा, इसकी लड़ाई आज जद्दोजहद चल रही है। इस बीच में अब tejashwi yadav के तरह तरह के बयान आ रहे हैं, एक तरफ बीजेपी पे हमला भी कर रहे हैं और एक तरफ नीतीश <clears throat> को छोड़कर इस वक्त दिल्ली में मौजूद हैं। तो सवाल यही है कि क्या कुछ ज़्यादा ही ओवर ओवर रिएक्ट तो नहीं कर रहे हैं tejashwi yadav, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा खुश तो नहीं हो रहा है। अगर ये सब बात अगर चुभ गई तेजस्वी nitish kumar को, तो देखिए उनका नाम तो पलटू राम में गिनती हो ही गया। बीजेपी कैसे कह रही है अब हम आप जानते ही हैं, तो क्या कब हो जाए बीजेपी बिहार में फिर से सत्ता किसकी गिर जाए कौन जाने क्या। तो हो सकता है कि कहीं नाराज़गी की एक ये वजह न बन जाए nitish kumar के लिए, और इसीलिए tejashwi yadav को सोच समझकर कदम उठाना चाहिए। हालांकि tejashwi yadav ने साफ शब्दों में कहा है कि जो है विस्तार, कैबिनेट के विस्तार के प्लान बन चुके हैं, कुछ ही दिन में जो है लोग शपथ ले लेंगे। देखते हैं कि किस पार्टी से कितने मंत्री विधायकों को मंत्री बनाया जाता है। चलिए आज के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें SPN9news. नमस्कार।